Welcome everyone. आज की जो वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग आज बात करने वाले हैं
Chapter number seven, a bullet hole in the bread. A bullet hole in the bread, इसका हिंदी में क्या मीनिंग होगा? ब्रेड में बुलेट का निशान, ब्लेड ब्रेड में गोली का निशान। ये जो चैप्टर है इसमें हम लोग पढ़ेंगे एक लड़के के बारे में जिसका नाम है आशीष। इस लड़के के आगे पीछे ही ये स्टोरी जो है वो घूमती है। हम लोग जानेंगे कि आखिर ब्रेड में बुलेट का होल कैसे होता है। ठीक है, तो चलिए लेसन को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि क्या आपके लाइफ में कभी ऐसा सिचुएशन आया है सडन कि अचानक कोई हादसा या कोई चीज़ आपको कभी हुआ होगा आपके साथ में? यहाँ भी आशीष के साथ में वही होता है, उसके साथ सडन इंसिडेंट होता है, अचानक में एक हादसा होता है। क्या हादसा है देखते हैं। एक लड़का है आशीष, जिस, जिस जो कि मार्केट जा रहा होता है अपने पड़ोस के मार्केट कुछ सामान लाने के लिए, और जब वो जा रहा होता है तो उसकी माँ उसको रोकती है और कहती है कि आशीष बेटा अच्छे से जाना, रास्ते में साइकिल अच्छे से चलाना, ट्रैफिक देख लेना और संभल करके चलना, ड्रेन में मत गिर जाना, यानी नाले में मत गिर जाना। तो आशीष इसका जवाब देता है कि हाँ माँ, आप बेकार में तुम परेशान होती हो, तुम फिक्र मत करो, मैं अच्छे से चला जाऊंगा। और ये करके कह करके आशीष अपने साइकिल से जाने लगता है। कुछ दूर जाने के बाद थोड़ी ही दूर में वो मार्केट होता है, वो कुछ ही समय में, कुछ ही मिनटों में वहाँ पहुँच जाता है। वहाँ पहुँचने पर आशीष अब कहता भी है कि it is hardly a minute ride away, यानी ये तो एक ही मिनट का रास्ता है, ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो मिनट लगता है, है ना। और ये कह करके आशीष जो है सीढ़ियों पर चढ़ना शुरू करता है। सीढ़ियों से चढ़ते ही सामने में दुकान होता है बेकरी का, जहां आशीष को बेकरी यानी ब्रेड लाने के लिए जाना पड़ता है और वो वहां जा कर के ब्रेड खरीदता है। जैसे ही वो ब्रेड खरीदता है तो उसकी वो आर्ग्यू करने लगता है। आर्ग्यूइंग, आर्ग्यूइंग मतलब बहस करना, उसको उसकी बहस हो जाती है किससे, तो बेकर बॉय से, है ना। वहाँ एक बेकर बॉय होता है जिससे आर, और आशीष जो है उसकी बहस हो जाती है। अब किस, क्यों जो ब्रेड है उसका साइज़ छोटा रहता है और उसको उसके बदले में, उस लोफ के बदले में एक्स्ट्रा वन रुपी भी देना पड़ता है। इसी वजह से आशीष जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। गुस्से में आशीष जो है ब्रेड लेकर के वापस घर जाने के लिए निकलता है। जैसे ही बाहर निकलता है, कुछ कदम सीढ़ियों से नीचे उतरता है, पर वो गुस्से में रहता है, उसका ध्यान कहीं और रहता है। पर अचानक से उसी के जस्ट सामने में एक वैन आकर के रुकती है। वैन से दो लड़के उतरते हैं। एक लड़का जिसके हाथ में एक गन होता है और दूसरा लड़का उसके हाथ में एक डैगर होता है। दो लड़के उतरते हैं, एक के हाथ में गन होता है, उसको नाम दिया गया है गनमैन, और दूसरा जो है अदर मैन, उसके हाथ में क्या होता है, एक डैगर होता है, मतलब एक चाकू होता है, छुरी। तो जो गनमैन होता है वो आशीष के सर में, हेड में, जैसा कि आप इस फोटो में देख रहे हैं, ये गनमैन जो है आशीष के सर में बंदूक रखा हुआ है और आशीष को कह रहा है, क्या कह रहा है, उससे कह रहा है कीप क्वाइट, है ना, चुपचाप रहना, अगर तुम अपने सर में, अपने हेड में अगर छेद नहीं चाहते हो तो चुपचाप रहना, वरना गोली से तुम्हारा खोपड़ी खोल दूंगा, ये कहता है। और उसके बाद जो डैगर वाला आदमी होता है जिसके हाथ में चाकू होता है, वो काउंटर के पास जाता है और एक जो काउंटर में जो बॉय होता है, बेकर बॉय, उससे कहता है कि चाबी निकालो, टिल का चाबी निकालो, T I double L till, आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है टिल, टिल का चाबी निकालो, की दो और ड्रॉवर खोल करके मुझे उसके सारे पैसे दो। टिल का चाबी जैसे मांगता है तो बेकर बॉय जो है वो डर से कांपने लग जाता है, उसके हाथ पैर हिल रहे होते हैं और डर में डरते हुए ही वो चाबी निकाल करके जैसे ही देने वाला होता है चाबी गिर जाता है और गिर करके आशीष के आशीष के पैरों के पास चला जाता है। और जब आशीष के पैरों के बीच में वो चाबी गिरता है तो जो गनमैन होता है वो झुक करके चाबी को उठाने वाला होता है। इतने ही में आशीष अपने मन में सोच रहा होता है कि अब मैं क्या करूं, क्या मैं अपने पैरों से ज़ोर से लात मार करके चाबी को गनमैन के हाथ से दूर फेंक दूं, क्या होगा अगर ऐसा नहीं हुआ तो। कभी-कभी हम लोग के साथ में होता है ना, हम लोग भी बाहर का चीज़ सोचते हैं, जैसे कि कुछ हादसा हो गया तो हम लोग को लगता है इसको पकड़े कि मारे कि छोड़ दे कि हम अपना जान बचा के भागे। तो आशीष भी वही सब सारा चीज़ सोच रहा था, कैसे बचे इन लोगों से। बंदूक को लात मार दे, ज़ोर से बंदूक दूर फेंका जाए, चाबी को लात मार दे, क्या करे, ये सब सोच रहा होता है। उतने ही में जो ये गनमैन होता है वो चाबी उठा करके डैगर वाले जिसके हाथ में चाकू होता है उस आदमी को वो चाबी देता है और कहता है टिल खोलो और पैसा निकालो। तो डैगर वाला जो आदमी है, जो दूसरा लड़का है जिसके हाथ में चाकू होता है, वो बेकर बॉय को कहता है चलो आगे बढ़ो, और उन लोग दोनों को एक जगह पे खड़ा कर देता है। आशीष को और जो बेकर बॉय होता है उन लोग को एक जगह पे खड़ा करता है। गनमैन उन लोग को पॉइंट कर किया हुआ रहता है और ये जो डैगर वाला आदमी है जिसके हाथ में चाकू है, ये लड़का पैसा, ये आदमी पैसा चोर निकालने लगता है। पैसा चोरी करने के बाद जैसे ही वो लोग पैसा चोरी कर रहे होते हैं, वहाँ दुकान का मेन मालिक जो होता है वो पहुँच जाता है, जो कि बेकर होता है। जैसे ही वो आता है, है ना, वो बेकर जो है चिल्लाता है, who are you two man, तुम लोग दोनों कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो। जैसे ही वो आवाज़ लगाता है, गन मैन जो है हड़बड़ में और डर से वो गन को प्रेस कर देता है। प्रेस कर देता है किसको, उसका ट्रिगर को। और ट्रिगर प्रेस करने के साथ साथ गोली चल जाती है और गोली जो है वो जो आशीष के हाथ में जो ब्रेड होता है, जो ज़मीन पर गिरा हुआ होता है, जब उसको पकड़ करके वो लोग अंदर लाता है तो वो ब्रेड जो है के अंदर छेद हो जाता है। गोली ब्रेड के अंदर से पार होते हुए दीवार में जा कर के कहीं लग जाती है। जैसे ही गोली चलती है सब लोग डर से उछलने लग जाते हैं, है ना। और जो बेकर होता है वो अपने रूम में वापस चला जाता है और एंड स्लैम द डोर, मतलब दरवाजे को बहुत ज़ोर से बंद करता है और डर से अंदर चला जाता है। और ये लोग भी, आशीष भी और वो वो बेकर बॉय जो काउंटर में होता है वो भी डर से छुप जाता है। जैसे ही बेकर जाता है तो ये लोग जो है सारे लोग, यानी जो चोर लोग हैं, गनमैन और वो डैगर वाला आदमी, ये लोग भी समझ जाते हैं कि अब यहाँ रुकना खतरा है, तो वो लोग वहाँ से भी अपना वैन निकालते हैं, रिवर्स गियर डालते हैं। और जब वो लोग जा रहे होते हैं, है ना, ये गनमैन और जो फ्रेंड है ये लोग सब जंप करते हुए वैन में बैठते हैं, रिवर्स करते हैं और फिर जाने लगते हैं। तो रिवर्स करते वक्त वो लोग गलती से आशीष के साइकिल के ऊपर गाड़ी चढ़ा देते हैं, जिससे उसका फ्रंट व्हील जो है वो फ्लैट हो जाता है, पंक्चर हो जाता है और बेंड भी हो जाता है थोड़ा, कहीं कहीं पर उस गाड़ी चढ़ने की वजह से वो टूट जाता है। और फिर वो लोग चले जाते हैं। जब वो लोग जा रहे होते हैं, उन लोग चले जाते हैं, तब अचानक से आशीष को याद आता है कि वो क्या करता अगर उसको बाद में याद होता है, है ना। क्या याद होता है कि अगर हम नंबर नोट कर लेते, है ना, रजिस्ट्रेशन नंबर गाड़ी का, तो बहुत ज़्यादा बेहतर होता। पर गाड़ी तो अब जा चुकी थी, अब वो चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता था। लेकिन वो उतना वो सोचता नहीं है, वो बोलता है बस कि जान बची तो लाखों पाए, और वो उसकी जान बच गई। वो कहता है कि यहाँ एक सेकंड भी नहीं रुकूंगा, तुरंत बाहर निकलता है और अपनी साइकिल उठाता है। जब वो अपनी साइकिल उठाता है तो देखता है कि उसकी साइकिल क्या हो चुकी है, फ्लैट एंड व्हील्ड। उसकी साइकिल जो है वो पंक्चर हो चुकी है, फ्लैट हो चुकी है, और वो चल, उसको चला करके वो जा नहीं सकता है। अब उसके मन में फिर सवाल आता है कि अब क्या करें, घर जाएंगे तो माँ भी, माँ तो पहले ही से परेशान थी कि अच्छे से चला के जाना, ये करना वो करना, ख्याल रखना। अब साइकिल ख़राब देखेगी तो और ज़्यादा हल्ला मचाएगी, हॉरिफाइड हो जाएगी, परेशान हो जाएगी। फिर भी हिम्मत करके साइकिल ले करके आशीष जो है अपने घर पहुंचता है। जैसे ही अपने घर के दरवाजे के पास पहुंचता है, उसकी माँ आशीष को देख लेती है कि वो साइकिल को अपने हाथों में उठा करके ला रहा है या ड्रैग करके ला रहा है, घसीट करके ला रहा है। ये देख करके ही माँ स्पीचलेस हो जाती है फॉर फाइव सेकेंड। पाँच सेकेंड के लिए माँ चुप हो जाती है। माँ और आशीष से पूछती है, ओ Ashish, you are knock down by a car, लगता है तुम, तुम कार से टक्कर खा गए या फिर तुम गिर गए या फिर तुम ड्रेन के अंदर गिर गए, है ना। ये सारा चीज़ वो आशीष से पूछती है। You were knock down by a car, you ran off by your bicycle, you fell down into the drain. ये सारे बात वो आशीष से कहती है। लेकिन आशीष अपनी माँ को समझाने के लिए कोशिश करता है, mother please mother let me explain, मुझे समझाने दीजिए। पर उसकी माँ सुनने के लिए तन-, तैयार ही नहीं है। वो एक ही बात दोहरा रही है कि मैंने तुमसे कहा था कि केयरफुल रहना, ट्रैफिक देख लेना, ड्रेन में मत गिर जाना, पर तुम कुछ नहीं सुना। पर आशीष कहता है, मदर है ना, आ, मैं जो कह रहा हूँ आप सुनिए, I am ex-, I am explaining to you, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मैंने ट्रैफिक भी देखा, मैं ड्रेन पर नहीं गिरा, मैं, मैंने अपना केयर किया, पर वहाँ जो था बेकर शॉप में वहाँ कुछ हादसा हुआ है जिस वजह से मैं, अ, मेरी साइकिल जो है फ्लैट हो गई है। Glumly Ashish held out the loaf of the bread. तो आशीष जब बताता है कि मेरे साथ वहाँ कुछ हुआ है तो उसकी माँ पूछती है क्या हुआ है, क्या हुआ है बताओ। तो आशीष कहता है ग्लमली यानी उदास होकर के वो कहता है दुख में कि मदर, अ, मैं जब वहाँ गया था तो वहाँ कुछ गुंडे आ गए, बदमाश आ गए, लुटेरे आ गए, रॉबर्स, थीफ आ गए और उन लोगों ने गोली चलाया, जो कि गोली जो है ब्रेड को छेद करते हुए चली गई, है ना। वो लोग चोरी करने आए थे। तो इतना सा बात जब वो बोलता है और उसकी माँ फेंट हो जाती है, बेहोश होकर के गिर जाती है, है ना। His, his mother fainted. यहाँ पर आप देख सकते हैं, before Ashish could finish his sentence his mother had fainted. उसकी माँ बेहोश हो चुकी थी। अब जैसे ही आशीष की माँ बेहोश होती है, फेंट हो जाती है, आशीष भी घबरा जाता है। ओ mother mother you haven't heard, है ना। वो कहता है मामा आपने तो पूरी बात ही नहीं सुनी, आप गलत समझ रहे हो। ओ मी ओ माई, अब कर अब क्या करूँ, अब कहाँ जाऊँ, अब कैसे का क्या करूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा, है ना। और आशीष जो है उसकी माँ बेहोश होकर के ज़मीन पर गिर जाती है। आशीष को कुछ समझ में नहीं आता है तो वो ब्रेड को उठाता है अब और अपनी माँ के सर के नीचे रख देता है ताकि सर में कुशन यानी तकिए के जैसा गद्दा लगा रहे तो उसको तकलीफ़ ना हो। और दौड़ते हुए घर से बाहर निकलता है और अपनी दादी माँ के घर जाने लगता है, जो कि यहाँ से कुछ कदम दूर था, आशीष के घर से कुछ कदम दूर था उसकी ग्रैंड माँ का घर। वहाँ जाने लगता है अपनी ग्रैंड माँ को बुलाने के लिए और आंट को। इतने ही में वहाँ के पड़ोस के जितने लोग थे, जितनी औरतें थी, वो लोग भी आशीष को देखती है कि घबरा रहा है और उसकी माँ जो है बाहर ही गिरी हुई है पॉर्च में, P O R C H, porch. Porch मतलब क्या होता है, आंगन कह सकते हैं, है ना। यहाँ पर ये आप वर्ड देख रहे हैं पॉर्च, तो वहाँ गिरी हुई थी। तो वो आंटी जो है यानी नेबर, वो देखती है आशीष भाग रहा, तो आशीष से पूछती है कि क्या हुआ आशीष, तुम कहाँ जा रहे हो, what's, what's wrong with your mother, तुम्हारी माँ को क्या हुआ। तो आशीष जो है वो कहता है आंटी आंटी आप मेरी माँ के साथ रहिए, मैं तुरंत आ रहा हूँ, है ना, मैं दादी को बुलाने जा रहा हूँ, मैं आंटी लोग को बुलाने जा रहा हूँ, इसीलिए आप जो है वो यहीं पर रहिए, मेरी माँ का ध्यान रखिएगा। तो पूछती ठीक है ठीक है जाओ, पर हुआ क्या है वो तो बताओ। तो आशीष जो है सिर्फ इतना ही सब बात कहता है कि there is a bullet hole in the bread, the gun went off, the gunman escaped, my bicycle was ran over, please stay with my mother, I must can call my grandmother and I must call my aunts. यही सेंटेंस वो दोहराता है और दोहराते हुए दौड़ते दौड़-, दौड़ते दौड़ते वो अपनी दादी माँ के पास चला जाता है उनको बुलाने के लिए। अब कंफ्यूजन यहीं से शुरुआत होता है।
आशीष जो है जब दौड़ते हुए जा रहा था, घबराया हुआ था, और उधर से जो उसकी नेबर में जो आंट होती है, उनकी जो पड़ोसी होती है, वो जब पूछती है आशीष को कि तुम्हारी माँ को क्या हुआ, तो आशीष जो है वो कहता है आंटी आप मेरी माँ के साथ रहिए, मैं तुरंत आ रहा हूँ, मैं अपनी दादी माँ को बुलाने जा रहा हूँ। तो वो आंटी कहती है ठीक है, पर तुम्हारी माँ आंगन में गिरी गिरी हुई है, उसको क्या हुआ है ये तो बताते जाओ। तो जाते वक्त वो कहता है there is a bullet hole in the bread. पर वो आंट जो है जिनको अभी वो अपनी नेबर को जिनको वो बता रहा था, वो इस बात को गलत सुन समझ लेती है। वो ब्रेड को सुनती है कि वो क्या कहा है, हेड कहा है। कहाँ है, कहाँ है hole, there is a bullet hole in the head, यानी सर में। अब जब ये बात उसकी आंट सुनती है तो वो और घबरा जाती है, वो भी चिल्लाने लगती है कि bullet hole in the head, यानी सर में बुलेट में मतलब सर में क्या लगा है, गोली लगा है। इस बात को सुन करके वहाँ दो चार नेबर और आ जाते हैं और इस तरह से धीरे धीरे भीड़ लगने लगता है। उसी बीच मिसेस नैना जो है वो क्या कहती है, मिसेस नैना स्टार्टेड, यहाँ पर है, Mrs Naina started at the groaning crowd and then blurted out in horror, Ashish mother has a bullet hole in her head. वही कहती है कि मिसेस नैना सबसे पहले ये बात कहती है कि आशीष की माँ के सर में क्या है, Bullet Hole है। उसके बाद फिर कुछ लोग कुछ लोग वहाँ पर रहते हैं, उनमें से एक है मिसेस सलीम, वो कहती है कि गनमैन जो है यानी बंदूक वाला जो है वो उनको गोली मार दिया है। ये सारा चीज़ वहाँ हो रहा था और आशीष अपनी दादी माँ को बुलाने गया था। वहाँ जितना भीड़ है सबके ज़बान पे एक ही बात कि गोली मार के कोई चला गया है, आशीष के साइकिल के ऊपर कार चढ़ा दिया है ना, ये सारा चीज़ वहाँ हो रहा था और आशीष इससे बेखबर था। वो तो सोच रहा था कि मैंने तो आंट को बताया है कि कहाँ छेद है तो ब्रेड में, पर ये लोग क्या सुन लिए हैं, हेड में। अब भीड़ लग जाती है और सब लोग वहाँ पर मिसेस नैना, मिसेस चारू, मिसेस बाला है ना, मिसेस सलीम, ये सब लोग, मिसेस सीमा, ये बहुत सारे लोग जो उन लोग के नेबर होते हैं वो लोग वहाँ आ जाते हैं। और सब लोग, कोई कह रहा है कॉल द पुलिस, कोई कह रहा है डॉक्टर को बुलाओ, कोई कह रहा है एम्बुलेंस को बुलाओ, कोई कह रहा है पुलिस को बुलाओ, है ना। तो ये सारा चीज़ हो रहा है। कोई कह रहा है कि आशीष के फादर को बुलाया जाए, है ना, गोली लगा है, गाड़ी चढ़ा दिया है, ये सारा चीज़ है तो सबको बुलाना होगा। What's what what what's wrong, what's wrong. अब इतना में एक आवाज़ आता है, वो आवाज़ किसका होता है, तो आशीष की माँ का। वो कह रही होती है What's wrong, what's wrong, क्या हुआ है, where am I, where am I, मैं कहाँ हूँ, मुझे क्या हुआ है। तो सब लोग कहते हैं आशीष की माँ को जैसे देखते हैं कि आशीष की माँ जो है उठ रही होती है, उसको होश आता है, तो सब लोग कहते हैं डोंट मूव, मत हिलिए मिसेस सीमा। मिसेस सीमा आशीष की माँ का नाम है। तो उनसे कहा जाता है डोंट मूव मिसेस सीमा, आप हिलिए मत, आपके सर में बुलेट होल है। Keep still, keep still, don't move, there is a bullet hole in your head, है ना। आशीष की माँ को यानी मिसेस सीमा को सब लोग कह रहे हैं कि आपको होश आ गया है, आप घबराइए मत, आप ठीक रहिए, सीधा से लेटे रहिए, हिलिए मत, क्योंकि आपके सर में बुलेट होल है, है ना। तो ये बात जब वो सुनती है और फिर बगल में मिसेस चारू बैठी हुई होती है, वो कहती है कि पुलिस को रिंग करो, कोई कहता है एम्बुलेंस को रिंग करो। तो उतने ही में जो है ये जो है मिसेस सीमा यानी आशीष की माँ जो है वो कहती है कि मुझे कहाँ गोली लगा है, मेरे सर में नहीं है, है ना। वो कहता है छोड़ो छोड़ो, मुझे हाथ हटाओ। वो कह रही है मिसेस सीमा यानी आशीष की माँ कह रही है अरे सर हाथ हटाइए, आप लोग हाथ हटाइए, मेरे सर में कोई गोली नहीं लगी है, गोली ब्रेड में लगी है। There is a bullet hole in the bread not in my head, मतलब मेरे सर में कोई छेद नहीं है, ब्रेड में छेद है। तो जब ये बात उनके मुंह से वो लोग सुनते हैं तो सब लोग इधर उधर देखने लगते हैं। तब कोई उठाता है, देखता अरे हाँ वाकई में यहाँ ब्रेड में छेद है, पर ब्रेड में क्यों छेद है, ब्रेड में ही क्यों छेद है, किसने गोली मारा, तो ब्रेड में क्यों मारा, ये सारे सवाल अब उठने लगते हैं। अब इसका जवाब कौन देगा? अब वहाँ सब लोग अपना अपना बात बनाने लगते हैं। इसी बीच कोई कहता है व्हाट अ पुअर एम, कितना बेकार निशाना है, है ना, मारना था तो सर में मारता, ब्रेड में क्यों मार रहा, क्या फ़ायदा ब्रेड में गोली मार करके, है ना। और इसी बीच आशीष वहाँ पहुँच जाता है। Excuse me aunty, excuse me, mother mother are you all right. कहता है माँ माँ आप ठीक हैं, मैं आ गया, मैं ग्रैंड माँ के यहाँ यानी दादी माँ के यहाँ गया था, पर वहाँ कोई नहीं है, ताला लगा हुआ है। What happened Ashish, what happened. तो आशीष की माँ आशीष से पूछती क्या हुआ आशीष, क्या हुआ, क्या हुआ बताओ मुझे। तो आशीष वहाँ पर बैठता है और शुरुआत से वो कहानी बताता है, यानी जो हुआ था बेकर शॉप में वो चीज़ को वो बताता है। उसकी माँ को एक बार बताता है, फिर मिसेस नैना आती है उनको फिर से बताता है, फिर मिसेस चारू को बताता है, मिसेस सलीम को बताता है, मिसेस नीना को बताता है, यानी जितने भी पड़ोसी लोग वहाँ आते हैं सब पूछते हैं क्या हुआ, तो उसको पूरा कहानी बताता है। मैं घर से निकला, वहाँ बेकर शॉप गया, ब्रेड खरीदा, ब्रेड जब खरीद रहा था तो वो एक रुपया एक्स्ट्रा मांग रहा और छोटा साइज़ दे रहा, तो उससे मेरा बहस भी हो गया। बाहर निकले तो एक वैन आकर के रुका, हम ध्यान भी नहीं दिए, नंबर भी नेट नोट कर पाए।
वैन से दो लड़के उछल करके बाहर निकले, है ना। वो लोग के हाथ में, एक के हाथ में बंदूक था, एक के हाथ में चाकू था। वो लोग अंदर गए, मुझे भी अंदर ले गए और कहा कि हल्ला करोगे तो गोली मार देंगे, गोली से उड़ा देंगे, है ना, बिना पंख के उड़ जाओगे, ये सब चीज़ वो लोग <laughs> बोल रहा था। तो आशीष जो है उसमें अपना मसाला लगा के अपना कहानी में अपना अपना कुछ इमेजिनरी थॉट्स डाल करके वो सबको बता रहा था, बता रहा था। इसी बीच में पुलिस आकर के रुकती है और पुलिस के आने के बाद पहुंचती है एम्बुलेंस। जब पुलिस आती है तो आशीष जो है पुलिस को भी अपनी कहानी, पुलिस वालों को भी अपनी कहानी शुरुआत से बताता है कि मैं बेकर शॉप गया, वहाँ ये हुआ, वहाँ मैंने ब्रेड ख़रीदा, उसका साइज़ छोटा था, पैसा के लिए मेरे से बहस भी हुआ, फिर दो लोग आए, वो लोग अंदर ले गए, चोरी किया, फिर भाग गए, मेरे साइकिल में गाड़ी चढ़ा दिया, पंचर कर दिया। फिर एम्बुलेंस वाला आता है, एम्बुलेंस वालों को भी बताया जाता है, उनको ये भी समझाया जाता है कि यहाँ मिसअंडरस्टैंडिंग हुआ है ब्रेड और हेड में, है ना, सेम वर्ड है इसीलिए। तो एम्बुलेंस वाले भी कहानी सुनते हैं, फिर वो चले जाते हैं टू आंसर अनदर कॉल, यानी किस कोई दूसरा आदमी जब एम्बुलेंस के लिए जो बुलाया होगा तो उसके लिए वो लोग वहाँ चले जाते हैं टू आंसर अनदर कॉल। फिर जब पुलिस को ये बात बताया जाता है तो पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बेकरी शॉप जाते हैं। जब पुलिस बेकरी शॉप जाते हैं तो लोग भी उनके पीछे पीछे बेकरी पहुंचते हैं। वहां पहुंचने के बाद बेकर बॉय से भी पूछा जाता है, बेकर के मालिक से भी पूछा जाता है, वो लोग भी कहानी बताते हैं। सब लोग का कहानी सुनने के बाद पुलिस जो है जांच में लग जाती है, उसको पता लगाने के लिए कौन था चोर, कहाँ से आया था। ये सब करने के बाद अब आशीष जो है, या आशीष को पता ही नहीं चला कि उसका लाइफ तुरंत दो से तीन मिनट के अंदर अंदर कितना चेंज हो गया। इससे पहले आशीष को कोई नहीं जानता था, पर आशीष अब स्टोरी का हेडलाइन बना हुआ था। सब लोग आशीष के पास आ रहे थे उससे कहानी सुनने के लिए कि आखिर क्या हुआ था, कैसे हुआ था, बताओ, है ना। और आशीष के लिए ये बहुत ही, आशीष के लिए ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एडवेंचर हो गया था, एक्साइटिंग एडवेंचर हो गया था उसके लाइफ का। उसके बाद फिर आशीष जो है घर जाने लगता है पुलिस को बताने के बाद। अब अब वो इंतज़ार कर रहा होता है कि अब दादी माँ भी आएगी तो उनको भी कहानी बताएगा, आंटी आएगी आंटियों को भी अपनी कहानी बताएगा, और सबसे इम्पोर्टेंट उसके फादर आएंगे तो उसके उनके फादर को भी वो ये कहानी बताएगा, है ना। और वो रेडी है, वो कह रहा है मैं थकूंगा नहीं, मुझे कोई ये नहीं है, कोई बार बार पूछेगा भी तो भी मैं उसको उनको बताऊंगा। वो भी है ना, कैसे, तो इन हिज माइंड यानी वो अपने माइंड में थॉट सोच रहा है, है ना, एक्टिविटी क्या क्या है उसके मन में कि हम अपना स्टोरी को स्पाइसियर बनाएंगे, है ना, मज़ेदार बनाएंगे, इंटरेस्टिंग बनाएंगे और एडवेंचरस बनाएंगे। ये सारा चीज़ वो सोच रहा है और ये सब बना करके हम किसको बताएंगे, तो अपने फादर को, अपनी आंटी को बनाएंगे, बताएंगे, है ना। ये था लेसन हमारा a bullet hole in the bread, यानी हम लोगों ने पढ़ा कि ब्रेड में बुलेट का होल बन जाता है, तो कैसे बनता है, तो उसको हम लोगों ने पढ़ा कि जो बेकरी शॉप में जब बेकर आता है, चोर लोग जब घुसे हुए होते हैं चोरी करने के लिए, तो उन लोगों को जो है वो एक में से जो गनमैन होता है वो गोली चलाता है, वही गोली जो है ब्रेड में छेद करते हुए दूसरे तरफ चली जाती है, इसी वजह से ब्रेड में होल होता है। अब इस लेसन में हमें ये भी समझाया गया है कि हमें अपने बड़ों का बात मानना चाहिए। जैसे आशीष की माँ जो है हमेशा उसको बार-बार बोल रही थी, क्या करो, गाड़ी अच्छे से चलाना, साइकिल, रास्ते में ट्रैफिक का नियम का पालन करना, है ना, ड्रेन देख करके चलना, ये सारा चीज़ हम लोग को खुद से करना चाहिए क्योंकि हम लोग एक समझदार बच्चे हैं। उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो में हम लोग इस, इस, इस लेसन से के क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड टॉपिक पर बात करेंगे और बाकी एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे। Thank you.